हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं आपका रिकी कुमार। आप देख रहे हैं ACTING IS MY LOVE. दोस्तों, आज का ये वीडियो मैं बना रहा हूं क्योंकि कुछ दिनों से हमारे एक व्यूअर्स सौमिक कई बार ये बोल चुके हैं और उनके साथ एक और कोई भी थे जिनका कमेंट मैंने देखा था कि Jatin kanakiya जी के जो बेटे हैं, जिन्होंने हमारे वीडियो को देखा भी था और उन्होंने कमेंट भी एक किया था इसमें, उनका मैं इंटरव्यू लूँ, ऐसी इनकी इच्छा है, यानी कि सौमिक भाई आपकी। तो ये वीडियो जो है ये स्पेशली आपके लिए ही होगा, अगर वन व्यू भी आए तो वांदा नहीं है, पर आप ज़रूर देख लेना। तो आपको यही समझाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि अभी मेन दिक्कत क्या है, प्रॉब्लम क्या है और क्यों मैं हिम्मत नहीं कर पा रहा हूँ इन चीज़ों की। तो उसके पीछे रीज़न ये है कि देखो, अभी जो अपना ये चैनल है ये है सिम्बा, देख रहे हैं ना, अभी ये लॉयन किंग बना नहीं है, वो कमिंग सून है, होगा भी कि नहीं पता नहीं। <laughs> तो ये है सिम्बा, यानी कि छोटा चैनल है। अभी इसके सब्सक्राइबर बहुत कम हैं, अभी इसमें व्यूज़ बहुत कम आते हैं। अभी जो भी मैं अपने हिसाब से मुद्दे मुझे मिलते हैं वो मैं इसमें लाता रहता हूँ और वो मैं लाता भी रहूँगा, क्योंकि मेरा काम ये नहीं है कि लोग किस चीज़ के पीछे भाग रहे हैं, मेरा काम ये है कि लोगों को किस चीज़ के पीछे भागना चाहिए, मैं उनको वो बताऊँ। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि लोग भेड़ चाल तो ज़रूर चलते हैं लेकिन असली चीज़ों के पीछे भागना भूल जाते हैं। तो वो मैं कराता रहता हूँ, इसीलिए ऐसे लोगों को सपोर्ट करता हूँ जो अच्छे कलाकार हैं या फिर अच्छी फिल्में हैं। और रही बात इंटरव्यू की, तो यार भाई मुझे समझ में नहीं आता है कि ऐसे में, ऐसे सिचुएशन में मैं इतने बड़े कलाकार के मतलब बेटे को कैसे कहूँ। अगर दस बारह व्यूज़ आएंगे या फिर मुश्किल से वो भी नहीं आएंगे, तो इतने बड़े कलाकार के बेटे को लाना और उस चीज़ को कराना, फिर वो कुछ अच्छा भी नहीं लगेगा। आप खुद भी समझ सकते हैं, एक जो इमेज है Jatin kanakiya जी की इमेज है। वरना मेरे चैनल में क्या है, वीडियो हर कोई वायरल नहीं होता, वो तो इत्तेफाक से कुछ हो जाते हैं, कभी-कभी हो जाते हैं, जैसे फैज़ल खान वाला हो गया था, गदर वाला हो गया, ये वाला हो गया, वीराना वाला हो गया, ये सब इत्तेफाक हैं। बाकी तो अपन मेहनत करते रहते हैं लेकिन कोई रिजल्ट ऐसा खास नहीं मिलता। तो मेरी हिम्मत अभी नहीं होती है कि मैं किसी से कहूँ, वरना इंटरव्यू लेने की इच्छा तो मेरी बोले तो मैं तो रॉकिंग स्टार यश की भी लेना चाहता था, अभी किच्चा सुदीप की लेना चाहता था, बहुत धांसू धांसू इंटरव्यू उनके देखे मैंने। तो छोटा चैनल है और ऑडियंस देखेगी नहीं देखेगी इस टाइप का रहता है, तो कॉन्फिडेंस खुद को भी नहीं आता यार कि मैं कैसे कहूँ कि आप आओ। इतने अपने व्यस्त लाइफ से टाइम निकाल कर वो आएंगे भी मान लो, या कोई दिक्कत आई या ये कहेंगे कि यार ये क्या पीछे पड़ रहा है, तो एक होता है ना, तो इसलिए अभी हिम्मत नहीं हो पा रही है। अच्छा चैनल ग्रो किया हुआ होता, सब चीज़ सही होती तो मतलब हम एक तरह से अप्रोच कर सकते थे कि हाँ भाई आप एक बार आइए, इतने व्यूवर्स होने भी चाहिए, ये नहीं कि इंटरव्यू हुआ और वो वेस्टेज जाए।
बाकी ये है कि यदि वो खुद इस चीज़ के लिए कहते हमको तो अपने तरफ से हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारे लिए तो अच्छा ही है, ना नहीं करेंगे अपनी तरफ से कि भाई हमको नहीं लेना, लेकिन हम अभी किसी को कह नहीं सकते जब तक ये ग्रो नहीं होता है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ पा रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। आपको भी पता होगा फैज़ल खान का भी जब बहुत ज़्यादा हाइप था मेरे चैनल पर, उस समय जब उनकी फिल्म आ रही थी फैक्ट्री, काफ़ी हम लोगों ने सपोर्ट किया था, काफ़ी सारे मेरे को मैसेज भी आए थे। तो उस समय मैंने कोशिश किया था, मैंने उनके इंस्टाग्राम पर मैसेज भी किया था कि आप एक छोटा मोटा इंटरव्यू का करो, आपको बहुत सारे लोग पसंद कर रहे हैं और वो लोग चाहते हैं, लेकिन हमारा वो मैसेज पड़ा का पड़ा रह गया। फैज़ल खान ने उस समय किसी एक यूट्यूबर को पकड़ा था, वो उसी के साथ ही रह गए। तो इसलिए अभी कह नहीं सकता मैं कि मैं क्या करूं। हाँ, खुद यदि वो चाहेंगे, यदि आप उनसे कर सकते हैं बात और वो या तो फिर अपने मन से कर सकते हैं ये चीज़, तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अप्रोच के लिए यार अभी इसके लिए हिम्मत चाहिए। कम से कम इस तरह के व्यूज़ के साथ मैं इतने बड़े कलाकार के बेटे को तो अभी नहीं कह सकता कि आप आइए। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। ये वीडियो मैंने स्पेशल आप ही के लिए बनाया था क्योंकि बातों से समझाना और अच्छा होगा मुझे लगा। कमेंट्स में तो मैंने आपसे कहा ही था, बाकी मेरा फेसबुक भी है, आप लोग उसमें मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा है ज़रूर बताएं। जो मेरे हाथ में होगा, जो मेरे बस में होगा, मैं वो सब आपके लिए करूँगा, लेकिन जो मेरे हाथ में नहीं है या अभी उसके लिए हिम्मत नहीं है, वो मैं अभी नहीं कर सकता। तो मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।